नमस्कार आप सभी को RAJASTHAN CLASSES के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आइए दोस्तों, राजस्थान GK जो कि सुपरफास्ट अपना डेली होता है शाम के टाइम 5 बजे 10 मिनट में 50 क्वेश्चन। तो दोस्तों धुआंधार पढ़ने वाले हैं, उम्मीद करूंगा आप इस क्लास के एंड तक जुड़े रहेंगे और सुपरफास्ट तरीके से अपन पढ़ने वाले हैं। तो दोस्तों आपको ये भी देखना है कि आप कितने क्वेश्चन, अ, सही करते हैं और कैसे कैसे क्वेश्चन जो इजी टफ जिस भी प्रकार के अपने एग्जाम में पूछे गए क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। पहला क्वेश्चन है राजस्थान का सबसे बड़ा जो मेला है ना, हाँ राजस्थान पुलिस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं या फिर आप वनपाल वन रक्षक की तैयारी कर रहे हैं या फिर पीटीईटी बीएसटीसी की कर रहे हैं, तो बिल्कुल हमारे साथ जुड़े रहिएगा। अच्छा दोस्तों, यहाँ पे पूछा जा रहा है राजस्थान का सबसे बड़ा मेला जो है ना ये पुष्कर का मेला जो कि अजमेर में भरता है। बोले सर कब भरता है, तो ये कार्तिक माह में भरता है दोस्तों, कार्तिक पूर्णिमा को। राजस्थानी संस्कृति में जहार पीर माना जाता है गोगा जी को। किसको माना जाता है? गोगा जी को। इनका मेला कहाँ पे भरता है? नोहर। नोहर जो कि कहाँ पे है दोस्तों? ये अपने हनुमानगढ़ में। राजस्थान के किस नगर में 11 अप्रैल 2013 को पहली महिला बैंक का उद्घाटन किया गया? तो जयपुर, जोधपुर, धौलपुर, अ, गंगानगर। राइट आंसर आप सभी का हो जाएगा जयपुर हो जाएगा, ठीक है ना। बिल्कुल आसान क्वेश्चन है, ए ऑप्शन को लॉक कर देंगे। और अगला आता है कि राजस्थान एकीकरण कार्य का श्रेय किस व्यक्ति को है? राजस्थान एकीकरण कार्य का श्रेय जो है ना किस व्यक्ति को जाता है? तो वो जाता है सरदार वल्लभ भाई पटेल साहब को, अ, जिन्हें हम लौह पुरुष के नाम से जानते हैं। नंबर 55 क्वेश्चन है कि भी प्राण मित्रों भले ही गंवाना पर झंडा न नीचे झुकाना, ये गीत गाते हुए कौन से स्वतंत्रता सेनानी की हत्या हो गई थी या फिर, अ, अंग्रेजों द्वारा उनकी हत्या कर दी गई थी? वो थे नानक जी भील, जो कि बूंदी आंदोलन से संबंधित है। फिलहाल अपना बी ऑप्शन लॉक हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आता है अंग्रेजी सरकार द्वारा दिया गया राय बहादुर की जो उपाधि थी या फिर आप कह सकते हैं खिताब जो था ना, ये कौन से व्यक्ति ने वापस लौटा दिया था? वो थे जमनालाल बजाज, जिन्हें आप गांधी जी के पांचवें पुत्र भी बोलते हैं। अ, इनको, अ, अंग्रेजी सरकार ने राय बहादुर की उपाधि दी थी। ध्यान रखना दोस्तों। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आता है कि कृषक आंदोलन के दौरान ऊपरमाल पंच बोर्ड नामक जो संगठन हुआ था ना, उसकी स्थापना किसने करी थी या फिर उसके संस्थापक कौन थे? विजय सिंह पथिक थे। मन्ना पटेल को क्या बनाया गया था? यहाँ पे अध्यक्ष बनाया गया था। अगला क्वेश्चन है कि मानव शरीर पर चित्र गुदवाने की ज्यादातर प्रथा जो है ना निम्न में से है। एक क्वेश्चन मैंने, अ, इग्नोर किया है क्योंकि वो क्वेश्चन कुछ, अ, डिस, मिसप्रिंट हुआ है। देखिए मानव शरीर पर चित्र गुदवाने की, अ, ज्यादातर प्रथा निम्न में से है, तो ये किस में है दोस्तों ये आपको बताना है, भीलों में, राजपूतों में, ब्राह्मण में या राज, अ, जैनों में। तो बिल्कुल आसान है, राइट आंसर आपका ए ऑप्शन, अ, नहीं बल्कि सी ऑप्शन हो जाएगा, भीलों में, ठीक है। अगला क्वेश्चन आता है कपड़े पर निर्मित जो चित्रकला का राज्य में मुख्य स्थल कौन सा है? कपड़े पर चित्रित निर्मित जो चित्रित कपड़े पर निर्मित चित्रकला का राज्य में मुख्य स्थल कौन सा है? नाथद्वारा, जयपुर, जैसलमेर या कोटा। तो जयपुर को ही करेंगे अपन लोग, है ना सर? जयपुर को कैसे? हाँ सही बात है, कपड़े पर निर्मित जो चित्रकला का राज्य में जो मुख्य स्थान है ना वो नाथद्वारा है, जयपुर नहीं है। वैसे अगर यहाँ पे जयपुर में भी बात करें तो सांगानेर जरूर है, लेकिन सांगानेर से पहले नाथद्वारा का नंबर आएगा। निम्न में से कौन सा जोड़ा गलत है? अजमेर में आना सागर झील सही है, अलवर में पांडुपोल सही है, जोधपुर में जसवंत थड़ा सही है, चूरू में करणी माता मंदिर गलत है। करणी माता मंदिर कहाँ पे है? बोले सर बीकानेर में। चलो साहब बहुत ही अच्छे। अगला क्वेश्चन है, प्रसिद्ध भटनेर का किला कौन से जिले में? इतना आसान क्वेश्चन पूछा जा रहा है, very very important question. Hanumangarh में इसका नाम भटनेर रखा गया, पहले इसका नाम पहले इसका नाम भटनेर था, बाद में इसका नाम हनुमानगढ़ अब कर दिया गया है, ठीक है। और अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से सुमिलित आपको करना है, इनमें से सुमिलित क्या हो जाएगा? जल्दी से बताइए राइट आंसर क्या हो जाएगा। देखो जरा थोड़ा सा अपने मोबाइल की रिजोल्यूशन को बढ़ा सकते हैं आप लोग, ठीक है। तो देखिए नंबर तिरसठ आपकी स्क्रीन पर है। तारागढ़ किला अजमेर में है, जयगढ़ किला जयपुर में है, कीर्ति स्तंभ चित्तौड़ में और मेहरानगढ़ जोधपुर में है। तो अपना राइट आंसर क्या होगा हो जाएगा? पहले में तो दो है, दूसरे में पहले में दो, दूसरे में चार, तीसरे में तीन और चौथे में एक, दो चार तीन एक, दो चार तीन एक, मतलब हमारा राइट आंसर बी ऑप्शन हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, केशोराय पाटन सहकारी चीनी मिल की स्थापना की गई थी, कब की गई थी? 1975 में, 1970 में, 1960 में या 1965 में? तो दोस्तों राइट आंसर आपका हो जाएगा, बिल्कुल आसान है, 1970 में इसकी स्थापना करी गई थी। अगला क्वेश्चन है, स्पिन फेड का उद्देश्य जो है ना वो क्या है? किसानों को ऋण देना, अपने सदस्यों को ऋण देना या बढ़िया कपड़ों का निर्माण करना या कपास उत्पादकों का सहयोग करना। राइट आंसर हो जाएगा कपास उत्पादकों का सहयोग करना। राज्य स्तर पर किसानों की उपज उपज की विक्रय की व्यवस्था निम्नलिखित में से किस संस्था द्वारा की जाती है? भूमि विकास बैंक, राजफेड क्रय विक्रय सहकारी समिति द्वारा या राज्य सहकारी उपभोक्ता संघ द्वारा? तो राइट आंसर आप सभी का हो जाएगा बी ऑप्शन, राजफेड द्वारा, ठीक है, बी ऑप्शन को लॉक करेंगे। तिलम संघ क्या है दोस्तों? तिलम संघ जो है ना ये क्या है? आपने कहा सर ये एक सहकारी प्रतिष्ठान है। क्या है? सहकारी प्रतिष्ठान है। समन्वित ग्रामीण विकास योजना का प्रमुख जो लक्ष्य है ना वो क्या है? आपने तो बोल दिया सर ग्रामीण क्षेत्रों में गरीबी की रेखा से नीचे रहने वाले परिवारों को रोजगार दिलाना, लेकिन ये आपने जो बोला ना बिल्कुल सही बोला, परफेक्ट बोला साहब, है ना। अगला क्वेश्चन है, भारत भारत में जीवन धारा योजना का संबंध जो है ना सिंचाई कुओं का निर्माण, गरीबों के लिए बीमा योजना, क्या हो जाएगा? देखिए जल्दी से सर, सिंचाई कुओं का निर्माण, भारत में जीवन धारा योजना का संबंध है सिंचाई कुओं का निर्माण करवाना।
रा ट्राइसेम योजना में अनुसूचित जाति व जनजाति के लोगों को कितना आरक्षण दिया जाता है? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा 50% आरक्षण दिया जाता है। प्यारे साथियों ध्यान रखना। अगला क्वेश्चन है जवाहर योजना, ध्यान देना प्यारे दोस्तों, जल्दी से बताना है उत्तर। जवाहर रोजगार योजना का मुख्य बल निम्नलिखित पर है, कहाँ पर है बताइए। आपने कहा सर ये तो है ग्रामीण क्षेत्रों में मजदूरी का रोजगार के अतिरिक्त अवसरों का सृजन करवाना, मतलब बी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। मेवाड़ क्षेत्रीय विकास परियोजना में सर्वोच्च प्राथमिकता किस कार्य को दी गई है? मेवाड़ क्षेत्रीय विकास परियोजना में सर्वोच्च जो प्राथमिकता दी गई ना, वो दी गई है सड़क निर्माण को है। सड़क निर्माण को है क्या? जल्दी बताओ, सही से उत्तर देना है सर। हाँ सड़क निर्माण, चलो साहब डी को लॉक कर दो, है ना। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है नंबर तिहत्तर, डुबाकरा योजना जो है ना प्यारे साथियों, ये क्या है? डुबाकरा योजना ग्रामीण महिलाओं और बच्चों के विकास की योजना क्या है? ग्रामीण महिला और बच्चों के विकास की योजना है। हाँ ये पुरानी योजना जरूर हो चुकी है, ये योजनाएं सारी पुरानी हो गई है दोस्तों, ठीक है ना, काफ़ी टाइम पहले की है। ट्राइसेम योजना क्या थी? ग्रामीण युवकों को प्रशिक्षण देकर स्वराज को स्वरोजगार को प्रोत्साहित करना, यही होगा क्या चौहत्तर का? हाँ सर यही होगा, चलो तो इसको लॉक कर देते हैं, है ना। आज के क्वेश्चन धमाकेदार है। सातवीं योजना का मुख्य नारा क्या है? सातवीं योजना का मुख्य नारा, राइट आंसर आपका हो जाएगा भोजन, काम और उत्पादकता। भोजन, काम और उत्पादकता, ये सातवीं योजना का मुख्य नारा है। राजस्थान में आठवीं योजना में सर्वाधिक व्यय ऊर्जा क्षेत्र पर किया गया, बताइए दूसरे स्थान पर कौन सा क्षेत्र था, ये आपको बताना है। देखिए दोस्तों ये कोई करंट के क्वेश्चन नहीं है, ये पुराने क्वेश्चन बन चुके हैं, मतलब चार पाँच साल पुराने बन चुके हैं और अक्सर एग्जाम में पूछे भी जाते हैं। सेवेंटी सिक्स का आपका राइट आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन, सामाजिक और सामुदायिक सेवाएं, बिल्कुल आसान था। निर्धारित अवधि से एक वर्ष पूर्व समाप्त होने वाली पंचवर्षीय योजना कौन सी थी? तो ये इसका मतलब सीधा सीधा आंसर ये होगा कि चार वर्ष तक ये पंचवर्षीय योजना चली थी और ऐसी जो योजना थी ना वो कौन सी थी? आपने कहा सर पंचम पंचवर्षीय योजना, पांचवी पंचवर्षीय योजना ये थी। शुरुआत कब से होती है? उन्नीस सौ इक्यावन से शुरुआत हो जाती है, है ना। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, सर्वप्रथम राजस्थानी भाषा शब्द का प्रयोग डॉक्टर जॉर्ज ग्रियर्सन ने अपनी भाषा सर्वेक्षण ग्रंथ में किया, ठीक है, सबको पता है, सबको मालूम है। अगर पूछा जाए कब किया तो आपका राइट आंसर हो जाएगा 1912 में किया, 1912 ईस्वी में करा था दोस्तों। सी ऑप्शन को आप सभी लोग लॉक करेंगे। अगला क्वेश्चन है, मुगल काल में राजस्थान राज्य की जनलिपि निम्नलिखित में से है। मुगल काल में राजस्थान राज्य की जो जनलिपि थी ना वो फारसी थी या उर्दू? ए या सी, जल्दी बताओ। 79 का सर बी होगा नागरी। मुगल काल में राजस्थान राज्य की जनलिपि आपको पूछा है, मुगल काल में नहीं पूछा है ना, मुगल काल के दौरान पूछा है ऐसा। अगला क्वेश्चन है, चरी नृत्य किस जनजाति का मुख्य नृत्य है? तो ये आसान सा क्वेश्चन है और ये चरी नृत्य जो है ये गुर्जरों का नृत्य, ए ऑप्शन आपका लॉक हो जाएगा बिल्कुल। और अगला है मत्स्य संघ का विलय विशाल राजस्थान में कब हुआ? मत्स्य संघ का विलय जो है ना अपने राजस्थान में कब हुआ? चौदह जनवरी उन्नीस सौ उनचास को, पंद्रह मई उन्नीस सौ उनचास, या फिर तीस जुलाई, या फिर पंद्रह मई। देखिए पंद्रह मई उन्नीस सौ पचास दे रखा है इसमें। तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा जल्दी से बता दीजिएगा। बहुत ही शानदार जानदार क्वेश्चन है सर। राइट आंसर तो बी होगा। चलो साहब बी को लॉक कर दो, पंद्रह मई उन्नीस सौ उनपचास। आपके स्क्रीन पर है राजस्थान में संगमरमर की मूर्तियां कहाँ पर बनती है? तो आपने कहा सर ये तो है जो जयपुर में बनती है। चलो साहब, राजस्थान में पोथीघर अध्ययन केंद्र किस देश की सहायता से खोले गए हैं? सहायता से खोले गए राजस्थान पोथीघर अध्ययन केंद्र। आपने कहा सर यहाँ पे राइट आंसर हम सभी का हो जाएगा। आ, क्या हो जाएगा बताइए? बी ऑप्शन होगा ना, जापान, जापान हो जाएगा बिल्कुल। अगला क्वेश्चन आता है कि राजस्थान देश का पहला ऐसा राज्य है जहां निम्नलिखित व्यवस्था लागू हुई। तो राइट आंसर क्या होगा? एक सेकंड है ना, हाँ अब बताइए राइट आंसर क्या हो जाएगा? सर सी ऑप्शन हो जाएगा, पंचायती राज व्यवस्था निम्नलिखित व्यवस्था लागू हुई सबसे पहले। अच्छा, राजस्थान प्रस्तावित निर्यात संवर्धन औद्योगिक उद्यान किसने स्थापित किए? तो आपका राइट आंसर होगा यहाँ पे आ, हम्म बिल्कुल भारत सरकार हो जाएगा। देखिए राजस्थान प्रस्तावित निर्यात संवर्धन औद्योगिक उद्यान किसने स्थापित किए? भारत सरकार ने किए। भारत में औद्योगिक क्षेत्र में पंजीकृत कारखानों की दृष्टि से राजस्थान का कौन सा स्थान है? तो ये आपको बताना है, वैसे जल्दी बताइए। 87, हाँ बिल्कुल सी ऑप्शन आपका सोलवा हो जाएगा राइट आंसर, सोलवा स्थान है। सहरिया वनवासी जाति मुख्यतः कहाँ पर रहती है? बोले सर बारह में रहती है। चित्तौड़गढ़ में से किसे ब्लू पॉटरी के लिए राष्ट्रीय पुरस्कार पद्मश्री से सम्मानित किया गया? तो राइट आंसर आपका हो जाएगा कृपाल सिंह शेखावत को किया गया है ना, बिल्कुल सही है सर, सी ऑप्शन। निम्नलिखित में से कौन सी जाति स्वयं को राणा प्रताप की प्रतिज्ञा से बंधा हुआ मनाकर मानकर खानाबदोश जीवन व्यतीत करती है? तो गोडोलिया लुहार मानते हैं, बी ऑप्शन आपका सही होगा। शुष्क वन अनुसंधान संस्थान कहाँ पे है? शुष्क वन अनुसंधान संस्थान बीकानेर में या जोधपुर में? सर यहाँ पे जो जोधपुर में ये शुष्क वन अनुसंधान संस्थान। जसनाथी संप्रदाय के संस्थापक जो थे ना वो थे जसनाथ जी। कौन थे? सी ऑप्शन। छत्तीस नियमों का इन्होंने पालन करने का बताया। सेवण घास किस जिले में मुख्यतः पाई जाती है? तो सेवण घास मुख्यतः जैसलमेर जिले में पाई जाती है, छः से सात सात फीट ये लंबी होती है। अगला क्वेश्चन है चौरासी खंभों की छतरी जो है ना ये कहाँ पर है? बोले सर ये बूंदी में है। 2011 की अंतिम गणना के अनुसार भारत की कुल जनसंख्या में राजस्थान का जो प्रतिशत है ना वो कितना है? पाँच पॉइंट छः सात परसेंट है सर, सी ऑप्शन लॉक होगा। कौन सा बांध जो है चंबल नदी पर स्थित नहीं है? राणा प्रताप है, गांधी सागर है, जवाहर सागर है, मोरेल बांध नहीं है।
ठीक है, अगला क्वेश्चन, राजस्थान का तैंतीसवां जिला कौन सा है दोस्तों? प्रतापगढ़ है, ठीक है, प्रतापगढ़ है। कब बना? 2008 में बनता है, ठीक है, सी ऑप्शन आपका लॉक हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर, गागरोन का किला कहाँ पर स्थित है? कितना आसान क्वेश्चन है, डोड परमानो ने बनाया था, झालावाड़ में स्थित है, राज्य का सबसे बड़ा उदक दुर्ग है, मतलब जो है जल दुर्ग है। मोरेल बांध किस नदी पर बना हुआ है? तो ये मोरेल बांध जो है ना कौन सी नदी पर बना हुआ है आपको बताना है। तो राइट आंसर आप सभी का हो जाएगा मोरेल नदी पर बना हुआ है। अगला और लास्ट क्वेश्चन है, राजस्थान का सर्वाधिक गर्म जिला कौन सा है? सर्वाधिक गर्म जिले की बात की जा रही है यहाँ पे, इनमें से जो ऑप्शन दे रखे हैं उसके अकॉर्डिंग सर बीकानेर हो जाएगा ऑप्शन दे उसे अकॉर्डिंग। और बाकी अगर बात करें तो गर्म जिला जैसलमेर है, ठीक है, ध्यान रखना। और आज का जो क्वेश्चन है वो दे रहा हूँ आपको, कांतली नदी जो है ना किस जिले से संबंधित है ये आपको बताना है बाहर आके कमेंट सेक्शन में। क्वेश्चन फॉर you, ठीक है ना, इसका जवाब देना है आपको बाहर आके कमेंट सेक्शन में। उम्मीद करता हूँ आपको क्लास ठीक लगी होगी, ठीक लगी हो तो लाइक शेयर जरूर दबा दीजिएगा। आप सभी का दिल से बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद।